नमस्कार। एक बहुत सुंदर पाम के साथ में गुलाबी रंग का आपका पाम और बिल्कुल वर्गाकार जैसी शेप, सुंदर उंगलियाँ, अंगूठे का टर्न बहुत सुंदर, दृढ़ स्थिति को बताने वाला। ऐसा अंगूठा होता है तो बिल्कुल व्यक्ति दृढ़ प्रतिज्ञ होता है अपनी जिम्मेदारियों के प्रति, साथ ही साथ कुछ शौकीन मिजाज का होता है। तो चलिए मैं बात करता हूँ सबसे पहले आपकी कनिष्ठा उंगली के बारे में। यहाँ कनिष्ठा उंगली के स्वरूप को यदि मैं देखता हूँ तो बिल्कुल निश्चित रूप से लगभग लगभग पहुँच रहा है आपकी सूर्य उंगली के प्रथम पर्व तक। यानी इस पर्व तक लगातार अगर किसी की उंगली पहुँचने का प्रयास करे या थोड़ी बहुत कमी रह जाए तो मैं उन लोगों को सलाह देता हूँ कि अगर आप चाहें तो इसका थोड़ा सा नखून बढ़ा सकते हैं और इसको आप बिल्कुल इस उंगली के एकदम समान रूप से कर सकते हैं। प्रथम कट की जहाँ सूर्य की उंगली होती है कट का, वहाँ तक इसके नखून को बढ़ाएँ तो आपकी ये स्मरण शक्ति को बढ़ाएगा, आपकी एकाग्रता को बढ़ाएगा, आपके तनाव को मुक्त करेगा और साथ ही साथ धन के आगमन को बढ़ाएगा। यहाँ तीनों के तीनों पर्व बहुत ही बढ़िया हैं, एकदम उन्नत तरीके से हैं। बुद्धि भी है, भाषा शैली भी है, लोगों से उठने बैठने का तरीका भी आपको आता है, तो बहुत सुंदर स्वरूप, कोई धन के भी विशेष रूप से यहाँ परेशानी के योग दिखाई नहीं देते। यहाँ बात करता हूँ मैं इसके बाद में आपकी सूर्य की उंगली के बारे में। जीवन के अंतर्गत यशमान सम्मान प्राप्त करने के लिए इस उंगली को देखा जाएगा। जब इस प्रकार का गैप होता है तो इसमें एक बहुत बुरी, थोड़ी सी बुराई होती है। अगर इसमें एक अच्छाई होती है तो व्यक्ति विदेश तक पहुँचता है कई बार जीवन में। अगर इसमें बुराई होती है तो ये है कि बुढ़ापे में माता पिता की सेवा नहीं कर पाता, अपने अनुकूल हाथ पैरों से, पैसों से कर पाता है, हाथ पैरों से। साथ ही साथ व्यक्ति को बहुत कम समय मिलता है अपने परिवार के साथ रहने का। यहाँ पर सूर्य की उंगली के तीनों के तीनों पर्व पर किसी प्रकार के कोई बहुत बड़े ऐसे चिन्ह नहीं, माइनर जिसके द्वारा मैं कह सकूँ किसी प्रकार की कोई बदनामी का योग नहीं है। यहाँ पर किसी प्रकार की बहुत ज़्यादा ऊंचाई प्राप्त करने की जो खड़ी रेखाएँ वो भी मजबूती से नहीं है। तो बहुत सुंदर स्वरूप है यहाँ पर आपकी यह सम्मान की उंगली का। आइए बात करता हूँ शनि की उंगली, जो धन के आगमनों के लिए, आपका धन का डूबना, आपके स्वास्थ्य की स्थिति, इन सब चीज़ के लिए प्रथम पर कोई मानसिक रोग नहीं, किसी प्रकार का शरीर में कोई बड़े रोग का यहाँ इंडिकेशंस नहीं। दूसरा पर व्यवहारिक अच्छा है, यानी कि बिल्कुल एकदम साफ स्थिति रखते हैं आप लेन देन के बारे में। किसी से भी एग्रीमेंट करेंगे बहुत सोच समझ करके कहेंगे, कहीं पर ऐसा पैसा अपना नहीं फंसाते, लोभ के चक्कर में ऐसा व्यक्ति कहीं पैसा नहीं फंसाता है अपना, और बिल्कुल अपने हिसाब से चलने वाला। अभी किसी भी प्रकार से कोई पैसा डूबने के योग नहीं और किसी भी प्रकार की आर्थिक तंगी के योग नहीं।
बात करते हैं इसके बाद में तो शनि की ढैया साढ़े साती भी आपके जीवन में ज़्यादा प्रभावकारी खराब नहीं होगी। यहाँ पर आपकी बृहस्पति की उंगली को देख लीजिए। यहाँ बृहस्पति की उंगली पर, सेकंड पर, फ़र्स्ट पर, थर्ड पर संतान का सुख भी है, भगवान के प्रति आस्था भी है, पत्नी के साथ सहयोग भी है और संतान का सुख सहयोग भी है। तो ईश्वर इच्छा से ये सब कुछ यहाँ अनुकूल दिखता है। चलिए मैं बात करता हूँ आपके पर्व के बारे में, जिसका पर्व बुद्ध पर्व। बुद्ध पर्व और बुद्ध पर्व के लिए मैंने हमेशा बोलता रहा हूँ, दबा हुआ नहीं होना चाहिए, उठा हुआ नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ जब ये रेखाएँ इस प्रकार से ज़्यादा खड़ी होने का प्रयास करती हैं, व्यक्ति कई भाषाओं पर अपना पूरा वर्चस्व रखता है और ये अपने आप में ज़्यादा खर्चीले स्वभाव के लिए भी जानी जाती है। देखिए, दो कारण होते हैं। अगर बुद्ध की रेखाएँ ज़्यादा खड़ी होने लगे तो व्यक्ति ज़्यादा बोलता भी है, कभी-कभी गुनगुनाने का शौकीन भी होता है, गाना गाने का शौकीन भी होता है, कई भाषा शैलियों को भी जानता है, साथ ही साथ खर्चीले स्वभाव का होता है या व्यक्ति की जान को खर्चा ज़्यादा लगा रहता है। तो इसको इस प्रकार से बोला जा सकता है। यहाँ पर बात करता हूं मैं आपकी सूर्य रेखाओं के बारे में। सूर्य की रेखाएं और लगातार इंडिकेशंस करती हुई आपके ज़्यादा बढ़ने लगे और आपके बुध पर्व की तरफ टर्न करने लगे और कुछ आपके शनि पर्व को भी पहुंचने का प्रयास करने लगे और सीधी खड़ी होने लगे। व्यक्ति के जीवन के अंतर्गत ये ज़्यादा यात्राओं के लिए, ज़्यादा ट्रैवलिंग के लिए, ज़्यादा घर से दूर के लिए, विदेशों से जुड़ने के लिए ऐसी रेखाओं का ज़्यादा आचरण जाना जाता है। तो कुल मिलाकर ऐसी रेखाएं, और क्योंकि हाँ ये आपकी भाग्य रेखा का इन्वॉल्वमेंट को मैंने उधर देख लिया था, तो ऐसी रेखाएं व्यक्ति को राज्य सरकार की नौकरी भी दिला देती हैं, क्योंकि छोटा सा एक्स का चिन्ह बृहस्पति पर्व पर भी है। तो इस प्रकार की रेखाएं हैं यहाँ पर। और अब बात करता हूँ इसके बाद आपके शनि पर्व के बारे में। शनि का पर्व, और यहाँ अगर आप शनि के पर्व को देखेंगे तो भाग्य रेखाओं का अगर स्वरूप देखते हैं तो यहाँ उल्टा जाता है सूर्य पर्व की ओर। यहाँ अधिकतर देखने में आता है कि सूर्य पर्वत से रेखाएं जाती हैं शनि पर्व को, लेकिन आपकी रेखा जाती है सूर्य पर्व की ओर। यानी आपके धन का इन्वेस्टमेंट जहाँ शौक के प्रति, ऐश्वर्य के प्रति, ज़्यादा यात्राओं पर खर्च होना, इस तरह के इंडिकेशंस को दिखलाता है। तो परंतु भाग्य रेखाएं बड़ी फलीभूत होकर के हैं, किसी ऊपर ज़्यादा नहीं चढ़ रही हैं, यानी कुल मिलाकर भाग्य उन्नत दिखलाने वाली रेखाएं हैं। आपका ये सीधा ये पर्वत हो गया। अब बात करता हूं आपके मैं बृहस्पति पर्व के बारे में। उन्नत बृहस्पति पर्व, बृहस्पति पर्व आपका बहुत उन्नत है, इसमें छोटे से एक्स का चिन्ह भी है। और अगर मैं इसकी बिल्कुल वाइट चित्र पर जाता हूं तो ये कोई बहुत जो यहाँ दिखा, देखिए इंक लगाने के बाद जो रेखाएं दिखलाई हुई हैं, ये रेखाएं आपकी कोई ज़्यादा बलवती रेखा नहीं है। ऊपर वाला एक्स पूरा मजबूत के साथ है, नीचे वाला मंगल पर बनने वाला ये ट्रायंगल्स का चिन्ह है, ये आपके मकान बनाएगा आपका स्वयं का, साथ ही साथ आपके जीवन के अंदर जो जीवन की आवश्यकता है उन्हें पूरी करेगा।
आप परिवार के प्रति बहुत जिम्मेदार व्यक्ति हैं, उन्नत पर्वत है, ईश्वर के प्रति आस्था रखते हैं, साथ ही साथ बिल्कुल भगवान की कृपा से धन के आगमन निरंतर बने रहेंगे। अभी हाथ के अंदर ये चिन्ह बिल्कुल मौजूद है। यहाँ पर जब मैंने आपके सारे पर्व देखे तो बहुत माइनर माइनर सी रेखाएँ बुध पर्वत से लेकर सूर्य पर्वत तक, शनि पर्वत तक गई हैं। क्लोज में करिए जरा इसे, जो पर्व है ये इन पर बहुत माइनर माइनर हल्की हल्की माइनर रेखाएँ जो बहुत ये कोई रेखाएँ नहीं है, इनको कहते हैं भाई ये छोटी छोटी जो चीज़ें हैं ये प्रत्येक पर्व पर जाएँ तो जरा यात्राओं के कष्ट दे दें, जरा धन का ज़्यादा खर्च करवा दें, इन्वेस्टमेंट लगातार हो रहा है, बस इसको इस तरह के चिन्ह हैं, इनका कोई प्रभाव नहीं माना जाता। यहाँ पर बात करता हूँ मैं आपकी हृदय रेखा के बारे में। हृदय रेखा और हृदय रेखा को यदि आप देखेंगे तो ये ऊपर और नीचे दोनों तरह की रेखाएँ इसमें छोटी-छोटी ऊपर नीचे गिरी हुई हैं। ऊपर उठने वाली रेखाएँ आपको जरूरत पड़ेगी तो लोग मिल जाएँगे, दूसरों के प्रति आप भी जिम्मेदार हैं, आप दूसरों के प्रति आप भी काम आ जाते हैं। तो कुल मिलाकर के यहाँ इस तरह की हृदय रेखा कोई बड़े रोग के संकेत नहीं दिखाई देते। थोड़ा सा एक लेखा नीचे से ओवरलोप करती हुई रेखा है, दूसरी एक दिखाई देती है। ये कभी-कभी व्यक्ति को जीवन में पत्नी से दूरी ज़्यादा बना देता है, पत्नी को से व्यक्ति को ज़्यादा दूर रहना पड़ जाता है। तो बस इतनी स्थिति, क्योंकि इसमें से एक शाखा वी ट्रायंगल शाखा लास्ट में बनाती है, तो बस उसका फल होता है व्यक्ति अपने मन से बहुत अच्छा है, पवित्र है। चलिए निम्न मंगल पर्व के बारे में बात कर लेता हूँ। निम्न मंगल पर्व, और यहाँ निम्न मंगल पर्व बहुत संपर्क के रूप में है। ये छोटी-छोटी जो एक्सिस की रेखाएँ हैं, माइनर रेखा हैं, इनको कह सकते हैं बहुत संघर्ष करके जीवन में व्यक्ति अपने जीवन की आवश्यकताओं को पूरी करता है, अपनी आवश्यकताओं को पूरी करता है। तो अच्छी बात है, इससे संघर्ष कर रहे हैं, का संघर्ष करने की ताकत भी है। तो ये सब वो रेखाएँ हैं जो मंगल पर्व से साहस के उपक्रम को बताती हैं, यानी व्यक्ति साहसिक भी है, कर्म करने की प्रवृत्ति भी है और साथ ही साथ जीवन में आवश्यकताओं को पूरी भी कर लेगा और संघर्ष से करेगा। मैं बात करता हूं इसके बाद में आपकी बुद्धि रेखा के बारे में। आपकी बुद्धि रेखा बहुत ही बैलेंस से चलती है। लगभग लगभग ऐसा समझिए कि 26 वर्ष के बाद ये रेखा बहुत सुंदर स्वरूप से गई और चंद्र पर्वत से इसका संबंध बना। यानी आपके जीवन के अंदर बुद्धि रेखा में किसी भी प्रकार की कमी नहीं, बहुत निर्णायक क्षमता बड़ी मजबूती के साथ लेते हैं और अपने जीवन में तरक्की को प्राप्त करते हैं। तो ये वो बुद्धि रेखा का स्वरूप आपके हाथ के अंदर बहुत अच्छा, बहुत मजबूत है। जब चंद्र पर्वत पर ज़्यादा रेखाएं हो जाएं, छोटी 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 ऐसी बहुत सारी रेखा हो जाएं, तो ऐसे व्यक्तियों को जीवन में रोजाना, कम से कम रोजाना जीवन के अंदर कई कई किलोमीटर, कई कई सौ किलोमीटर व्यक्ति को यात्रा करनी पड़ती है, भागदौड़ बनी रहती है, यात्राएं होती रहती हैं। ज़्यादा संबंध हो जाए तो व्यक्ति को विदेश यात्राएं भी हो जाए, शुक्र से बुध का पर्वत हो, का संबंध हो जाए तो शौकीन भी होता है अपने धन को खर्च करने का, इस तरह के रेखाएं और प्रगति की तरफ चलने वाली रेखाओं को संकेत के रूप में ये रेखाएँ जानी जाती हैं। कोई भी डिप्रेशन रेखा नहीं है, प्रगति की सोच है, उसको दिखलाने वाली रेखा है। धन अच्छा और हो जाए उसके लिए क्या करूं, ये आप प्रयास सतत करते रहते हैं। चलिए अब बात करते हैं इसके बाद में हम आपके यहाँ पर आपका व्हाइट रंग का हाथ ले लेते हैं, उससे देखते हैं कुछ। सूर्य पर पर भी वैसी ही रेखाएं दिखाई दी है और यहाँ भी, यानी वो भाग दौड़ के चिन्ह बताई दिए मैंने आपको। भाग्य रेखा को देखिए, मैंने हमेशा कहा चंद्र पर्वत से भी यदि किसी व्यक्ति का संबंध बन जाए तो ऐसा व्यक्ति दूर स्थानों से जुड़ करके धन के आगमन प्राप्त करता है। यानी कुल मिलाकर के दूसरी ओवरलोप रेखा का भी यही संबंध। और यदि कभी-कभी देखने में ऐसा आए तो कि आपकी डबल रेखा साथ के साथ करने करे तो इसको कहते हैं भाई नौकरी तो कर रहा है और उसमें स्थान परिवर्तन हो गया, ऐसा समझ लीजिए। लेकिन यहाँ से सहायक रेखा बराबर से चंद्र पर्वत से निकली है, विदेश से जुड़ करके दूर स्थानों से यात्रा करके आपके जीवन का सफर रहेगा और कितनी बार विदेश यात्रा भी करेंगे और साथ ही साथ दूर स्थानों से जुड़ करके धन के आगमन निरंतर आपके जीवन में साठ वर्ष तक मुझे नजर आ रहे हैं। छोटी मोटी माइनर रेखाएं, राहु रेखाएं काट रही हैं, उनसे आपको कोई विशेष फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो ये वो रेखाएं हैं जो बहुत मजबूती से कर्म रूपी रेखाएं भाग्य रूप में बदली हुई हैं। चलिए अब बात करते हैं इसके बाद में हम आपके यहाँ पर शुक्र पर्व के बारे में। शुक्र पर्वत को यदि आप देखेंगे तो ज़्यादा रेखाओं से यहाँ प्रभावित है, यानी एक जब ये ज़्यादा आयु रेखा की तरफ ज़्यादा लहरदार रेखा जाने लगे, थोड़ा सा व्यक्ति धन को शौकीन मिजाज होता है, अपने जीवन को जीना चाहता है। जीवन को जीना ही अच्छी बात है, पर जीना चाहता है उस पर खर्च करना करता है। तो ये कोई ऐसे अभाव वाली रेखा नहीं है। जीवन के सुख संसाधन आपके पास बने रहेंगे और ईश्वर कृपा से ये शुक्र पर्व कोई खराब पर्व नहीं है। मैं बात करता हूं आपके यहाँ पर राहु पर्व की, किसी भी प्रकार का कोई लॉटरी योग नहीं है। केतु पर्व पर यहाँ आस्था की बात करता हूँ, किसी प्रकार के आप ऐसे व्यक्ति नहीं हैं कि आपका आस्था में ध्यान नहीं है, तो अपने आप में ये भी है आपकी सही रूप स्वरूप है। मैं बात करता हूँ आपकी आयु रेखा के बारे में। आयु रेखा, और ये आयु रेखा यहाँ से गई इस प्रकार से, एक तो पैतृक पर्व को चली गई, परिवार की जिम्मेदारी करेंगे पूरी। ये त्रिकोणात्मक रूप में बन जाती है, जीवन के यथार्थ को पूरी तरह से प्राप्त करेंगे, जो जीवन की आवश्यकताएं उन्हें पूरी तरीके से प्राप्त करेंगे। लगभग लगभग सतहत्तर से अठहत्तर वर्ष अभी आयु रेखा बनी हुई है, आगे भी रेखाएं बढ़ती रहती हैं। तो कुल मिलाकर ऐसा भी है, संतान रेखा भी आपके हाथ से दो स्पष्ट चमक रही हैं, तो संतान रेखा भी ठीक है, आयु भी अठहत्तर वर्ष है। तो सारे हाथ के रेखाओं को पढ़ करके ये मैंने आपको बताया। अब मैं इसके बाद ये मंगल रेखा भी है जो आपके अंदर साहस पैदा करती है। तो ये सब रेखाएं मैंने आपको बताई। आपके सवाल मैंने सामने देख लिए हैं, बिल्कुल उनके आपको जो जवाब है मैं आपकी जन्म पत्री में दोनों का साफ हाँ देख कर देख करके और जन्मपत्री में आपके सारे सवालों के जवाब को भी मैं बताने वाला हूँ। नमस्कार।